हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। NTA बहुत जाना पहचाना नाम है, National Testing Agency. देश भर की प्रतिष्ठित राष्ट्रीय स्तर की परीक्षाएं आयोजित कराने का जिम्मा NTA के पास है। NTA की चांदी कैसे हो रही है, NTA कैसे करोड़ों अरबों बना रहा है, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। हम आंसर की के ऑब्जेक्शंस देते हैं। आंसर की के साथ साथ जो ओएमआर सीट के रिकॉर्डेड रेस्पॉन्स होते हैं उसके लिए भी ऑब्जेक्शन जो है वो NTA मांगता है। परीक्षा के दौरान विद्यार्थी जब ओएमआर सीट पर 180 क्वेश्चन सॉल्व करता है, 180 क्वेश्चंस वो जब सॉल्व करता है, सॉल्व करने के बाद एग्जाम हॉल से बाहर आता है तो उसको कोई भी इस तरीके का रिकॉर्ड डेटा उपलब्ध नहीं करवाया जाता जिससे उसको याद रहे या उसको पता रहे कि उसने 180 क्वेश्चंस में क्या फिल किया था। खैर, ये और बात है। एग्जाम का रिजल्ट आता है और रिजल्ट आने से ठीक पहले NTA आपसे ऑब्जेक्शंस मांगता है, रिकॉर्डेड रेस्पॉन्स के ऑब्जेक्शन, जिसमें NTA आपको आपकी ओएमआर सीट की स्कैंड कॉपी देता है और उसमें आप ऑब्जेक्शन लगाते हैं। इसके अलावा दूसरा ऑब्जेक्शन आंसर की का होता है। प्रति ऑब्जेक्शन आपको पता है पर ऑब्जेक्शन 1000 रुपीज चार्ज किए जाते हैं और अगर आपका ऑब्जेक्शन सही निकला, मतलब आंसर की में अगर कोई बदलाव आया, तभी आपका पैसा वापस लौटाया जाता है। तो स्टूडेंट्स, इससे कितनी बड़ी कमाई हो रही है, 200 करोड़ रुपए आंसर की के ऑब्जेक्शन से NTA ने अब तक कमाए हैं। 2019, 20 और 21 तीन साल की यूजी परीक्षाएं नीट की NTA अब तक आयोजित करवा चुका है और सिर्फ आंसर की के ऑब्जेक्शन से NTA ने 200 करोड़ रुपए कमाए हैं। काफी अच्छी कमाई हो रही है, होनी भी चाहिए, क्यों नहीं। लेकिन NTA की परीक्षा व्यवस्थाओं में कई खामियां हैं जो शायद इस पैसे का सही उपभोग करके, सही यूटिलाइजेशन करके दूर की जा सकती हैं। 180 क्वेश्चंस जो आपने ओएमआर सीट में रेस्पॉन्स आपका रिकॉर्ड किया है, वो जब आपको मिलता है स्कैन कॉपी के फॉर्म में तो उसको याद रख पाना काफी मुश्किल काम होता है। NTA को एग्जाम के टाइम बच्चों को, विद्यार्थियों को कुछ एविडेंस या प्रूफ जरूर देना चाहिए, जैसे कि उसकी कार्बन कॉपी दी जा सकती है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, NTA आवेदन से कमा रहा है 5 अरब पैंसठ करोड़ रुपए पिछले 3 सालों में। NEET UG के जो आवेदन हुए हैं, जो एप्लीकेशंस हुए हैं, उनसे 5 अरब पैंसठ करोड़ रुपए कमाए गए हैं। और सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात तो ये है कि 3 साल की ऑडिट रिपोर्ट भी NTA अब तक सार्वजनिक नहीं कर पाया है। ये जितनी सारी जानकारियां हैं प्रतिष्ठित समाचार पत्र में छपी हैं। इसके अलावा एक आरटीआई एक्टिविस्ट के आरटीआई डेटा के हवाले से मैं ये बातें बोल रहा हूं, जिसमें NTA की कमाई काफी बढ़ी है, लेकिन स्टूडेंट्स के सामने परेशानियां यथावत हैं, वैसी की वैसी ही बनी हुई हैं। अब आप समझिए, आपके आंसर की के ऑब्जेक्शन से 200 करोड़ रुपए NTA ने कमाए, लेकिन इस बात पर सबसे ज्यादा गौर करने की जरूरत है, आंसर की में जितने ऑब्जेक्शंस लगे अब तक उनमें से कितनों का सॉल्यूशन आया। इस वर्ष की परीक्षा में फिजिक्स के, हिंदी के क्वेश्चंस जो हैं वो अब तक बहुत बड़ा सवाल NTA की साख पर बने हुए हैं। बहुत सारे एक्सपर्ट्स, लोगों और विद्यार्थियों के दिमाग में अभी तक वो सवाल तैर रहे हैं। और आपको बहुत रोचक जानकारी साझा करूं, 2020 के एग्जाम में जो ओएमआर सीट के ऑब्जेक्शंस थे वो 1000 से कम थे, 970 के आसपास रहे। लेकिन 2020 में जो आंसर की के ऑब्जेक्शन थे वो 9770 थे, मतलब करीब 10000 बच्चों ने आंसर की ऑब्जेक्शन लगाए। लेकिन इस साल आंसर की के ऑब्जेक्शन जो है वो 4070 पे आ गए और ओएमआर सीट के ऑब्जेक्शंस जो हैं वो 515 रहे, मतलब 515 वो रहे हैं। तो आप ये देखिए, क्या बच्चों में NTA की साख जो है वो लगातार गिर रही है कि आंसर की के ऑब्जेक्शंस लगाए जाने के बाद वहां करेक्शन तो होगा नहीं, इसलिए हमें आंसर की के ऑब्जेक्शंस नहीं लगाने चाहिए। 2020 के मुकाबले 2021 में आंसर की के ऑब्जेक्शंस काफ़ी घटे हैं। खैर, ये पेपर के स्तर पर और पेपर में आए हुए क्वेश्चंस की नेचर पे भी डिपेंड करता है। हम बहुत सीधा सवालिया निशान नहीं लगा सकते, लेकिन ये संदेह जरूर पैदा करता है। आंसर की के ऑब्जेक्शन से NTA ने तीन साल में 200 करोड़ रुपए कमाए हैं और यूजी के आवेदन से पांच अरब पैंसठ करोड़ रुपए कमाए हैं। NTA को अपनी ऑडिट रिपोर्ट प्रतिवर्ष सार्वजनिक करनी चाहिए, जिससे ट्रांसपेरेंसी बनी रहे। और हम ये भी उम्मीद करते हैं कि NTA जैसी टेस्टिंग एजेंसी जो राष्ट्रीय स्तर की परीक्षाओं को करवाने का जिम्मा ले रही है, उस परीक्षा एजेंसी को परीक्षाओं को बहुत बेहतर और सुगम बनाए जाने के भी प्रावधान करने चाहिए। मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा था। Be safe, enjoy your life, thank you.